हाँ, सॉरी फॉर that कि आज थोड़ा लेट हुए, आपको वेट करना पड़ा, लेकिन जो टाइमिंग है वो अपना यही रहने वाला है। हाँ जल्दी से आ जाओ। देखे मुकेश नागोरा, मैं तो आज ही आयो और मन लागे आज की छुट्टी है। ना ना छुट्टी नहीं है भाई, क्लास अब स्टार्ट हो चुकी है, आप तो बस तैयार हो जाओ, क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। राम राम, आ जाओ भाई, आ जाओ देखें जल्दी से। आज के जो क्वेश्चंस होंगे ना अपने सारे इलेक्ट्रिक से रिलेटेड है, विद्युत से रिलेटेड, क्योंकि आज लाइट नहीं है, बारिश हो रही थी, उसकी वजह से टेक्निकल इशू भी काफी आए, तो टॉपिक भी हमने विद्युत ही लिया है। आ, गुड इवनिंग, जल्दी करो भाई, देखिए सारे आ जाओ, देखिए एक बार, उसके बाद में क्लास स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो आपके पास में फर्स्ट क्वेश्चन है, एक फ्यूज तार का उपयोग खाली स्थान के लिए होता है। ए नंबर है हानि पहुंचाए बिना उच्च विद्युत धारा को प्रवाहित करना, बी नंबर है अत्यधिक धारा प्रवाह के समय विद्युत परिपथ को तोड़ने, सी नंबर है किसी व्यक्ति को विद्युत झटकों से बचाने, डी नंबर है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या है? Comment fast. हाँ, जैसे ही आपको क्वेश्चन मिल जाता है आप तुरंत से कमेंट करना शुरू कर दो। क्वेश्चन दिखते ही आप कमेंट करोगे भाई। हाँ, लाइट्स की प्रॉब्लम तो भाई सभी को थी। वेलकम हरेंद्र जी। यदि लाइट नहीं रहती तो क्लास को पोस्टपोन भी करना पड़ सकता था, लेकिन आप लोगों ने वेट किया, थैंक यू सो मच। हाँ, सभी का भाई वेलकम है। Mukesh Nagora A, Mukesh Bhati A, Harendra ji B, Babulal, Suresh Bijarniya A, Om Prakash C, Sunita Rawat A, Anil B, Ankit hello. Comment fast से गए, जल्दी जल्दी कमेंट करो।
जितना जल्दी कमेंट करोगे क्लास उतनी ही जल्दी खत्म करेंगे सारे। अरे क्लास लंबी क्यों चला रहा हूं, ताकि आप लोगों के एक एक जो भी ऑप्शन है वो आपको आराम से समझ में आ जाए। ये अपने MCQ है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, लेकिन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के साथ साथ में मैं आपको एक एक पॉइंट का अर्थ और उसका यूज बताऊंगा। आ Shankar A, Priyanka hello, Chenaram B, Rakesh A, Anil Babal B. हाँ, तो इसका जो राइट आंसर है N S Khan Nawab, welcome भाई, बहुत दिनों बाद आया आज शायद तेरी फर्स्ट क्लास ये। हाँ, तो भाई क्लास अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है, फ्यूज तार का उपयोग खालिस्तान के लिए होता है। फ्यूज, फ्यूज का तार किस लिए, इसका उपयोग क्या होता है? इसका उपयोग होता है अत्यधिक धारा प्रवाह के समय विद्युत परिपथ को तोड़ने में। इसका राइट आंसर जो है वो है बी। क्यों भाई? कई बार क्या होता है कि अपने जो विद्युत है वो अधिक मात्रा में आ जाती है, जितनी वोल्टेज की आनी चाहिए उससे अधिक वोल्टेज की विद्युत हमारे घरों में या फिर जो भी अपने जिस भी क्षेत्र है उसमें अधिक वोल्टेज की आ जाती है, तो उसको तोड़ने के लिए फ्यूज तार का उपयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर है बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है किस उपकरण में धन और ऋण का चिन्ह नहीं होता? तो पहले मुझे यह बताओ कि विद्युत धारा होती है वो किस सिरे से किस सिरे की ओर बहती है। आपने बैटरी देखी होगी, परिपथ देखा है, तो उसमें आपने क्या पढ़ा है, जो विद्युत धारा है वो किस सिरे से किस सिरे की ओर बहती है? Suman A, Ramesh A, Lalaram B, Kamal B, Andaram C, Gaurav B, S Tiwari good evening, good evening, Ankit, Om Prakash Pirania A, keep it up जल्दी फास्ट, बाबूलाल ए, कमेंट जल्दी करो भाई। ऐसे सोचने समझने वाले क्वेश्चन है ही नहीं, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। हाँ, इसमें है धन और ऋण का यूज किसमें नहीं होता, ये है। एमीटर होता है उसमें यूज होता है, वोल्ट मीटर भी यूज होता है, और विद्युत सेल होता है उसमें भी आपने देखे हैं। और इसका राइट जो आंसर है वो है सी, कुंडली में। कुंडली कैसी होती है, आपने इस तरह के परिपथ देखे होंगे कि जैसे कि कोई पेंसिल है उसके चारों ओर ये तार, तांबे का तार लपेटा होता है, वही कुंडली होती है। और यही इसका राइट आंसर है सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह, हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है, लाइट आती है, वो कितने वोल्टेज की आती है और किस कौन सी धारा बहती है उसमें? कमेंट फास्ट देखें।
हाँ क्वेश्चन आपके सामने है। सर मन सी बताया था उसमें गलत क्यों बोल रहे हो? अरे आप तभी तो बोल रहा हूं कि कमेंट फास्ट करो, जैसे क्वेश्चन दिख गया कमेंट तुरंत करो। Shankar C, Sunita A, Om Prakash C, Mukesh Nagora C, Gaurav Jangid A, Harendra Kumar ji C. अरे बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। Andaram B, Mukesh C, Lalaram C, Suman C, Bhanwarram C, Gaurav C, Sunita Rawat C, Anil Babal C, Suresh thank you भाई। क्लास में थोड़ा ध्यान रखो। Ramesh A, N S Khan C, Kiran C, Kamal C, Babulal B, DJ Kedar Raj Ladpura. हाँ, इसका जो राइट आंसर है वह 220 वोल्टेज पर प्रत्यावर्ती धारा। हमारे जो घरों में लाइट आती है वो एसी वोल्ट, एसी धारा आती है। एसी का मतलब क्या होता है? अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव करंट, यानी कि जो है धारा होती है प्रत्यावर्ती धारा। और प्रत्यावर्ती धारा कौन सी होती है? आपने ये चित्र देखा होगा भाई इस तरह का, जिसमें ये इस तरह से धारा जो बहती है वो होती है आपके प्रत्यावर्ती धारा, यानी कि समय के अनुसार बदलती रहती है, समय के साथ बदलती है, वो होती है प्रत्यावर्ती धारा। और जो समय के साथ नियत रहती है, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, चाहे कुछ भी कर लो बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, वो होती है आपके कौन सी दिष्ट धारा, जो कि बिल्कुल सीधी चलती है ऐसे, उसमें समय के सापेक्ष वो हमेशा नियत रहती है। तो इसमें जो राइट आंसर है 220 वोल्टेज। और यहाँ पे एक ये भी है कि जो घरों में लाइट आती है वो अपने 220 वोल्टेज से 240 वोल्टेज तक भी आती है। यहां तक यदि कहीं दिया हुआ है तो वो उसका राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार उस धातु से बनी होती है जिसका प्रतिरोध कम हो, गलना कम हो, विशिष्ट घनत्व कम हो या चालकत्व कम हो। कमेंट करो देखो जल्दी से। सुरेश बिजारनिया, अरे सॉरी भाई, अरे थोड़ी सी टेक्निकल इश्यू होगी भाई, एक मिनट। क्या है कि थोड़ी सी आज ये नेटवर्क प्रॉब्लम हो सकती है।
हाँ हरेंद्र जी, मोबाइल के चार्जर में कौन सी धारा बहती है? मोबाइल के चार्जर में डीसी धारा, डीसी धारा। मुकेश नागौरा चार्जर में DC, good. Rakesh Jat A, Andaram B, Suresh A, Pawan Kumar B, Kamal Ranwa A, Anil Babal B, Mukesh Nagora A. हाँ गुड, सुनीता रावत ए। अब इसमें क्या है, घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार उस धातु से बनी होती है जिसका गलनांक कम हो। गलनांक का अर्थ क्या होता है? वह निश्चित ताप जिस पर कोई वस्तु क्या हो, गलती हो, या फिर क्या कह सकते हैं वो ठोस है तो किसमें बदलती है, वो द्रव में चेंजिंग होती है, वही होता है उसका गलनांक। और इसमें जो ताप, जब गलनांक कम होगा तो क्या होगा, जैसे ही हाई वोल्टेज विद्युत आ गई तो वो तार है किसमें हो जाएगा, टूट जाएगा, और टूटने से जो परिपथ है वो कट जाएगा और जो लाइट है वो नहीं आएगी। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व से बना होता है? ये आंसर तो भाई सारे बता दोगे आप लोग, जल्दी से कमेंट करो देखें। आज भाई कमेंट से कई स्टूडेंट्स के बाय the वे नहीं पढ़ पाता हूं, तो ध्यान रखना कि अपने यहाँ टेक्निकल इश्यू आ रही है इसलिए शायद ना पढ़ पाऊं। कलसुम बानो सी, गेक्स चौधरी बी, रमेश सही है गुरुजी, thank you. Om Prakash B, Priyanka, प्रतिरोध भी कम होगा। प्रतिरोध क्या होता है? प्रतिरोध कोई धारा बह रही है उसके मार्ग में आने वाली बाधा को बोलते हैं प्रतिरोध। हाँ तो ये बताओ भाई कौन सा होता है इसमें? Om Prakash D, Kamal D, Kumar Chandraram D, Pawan D, Ramesh D, Bhavanram D, Kiran D, Gaurav D, Sunita Rawat D, Suresh Bijania D. इसका राइट आंसर है टंगस्टन। अब भाई ये तो आपको पता है कि टंगस्टन जो धातु होती है उसका फिलामेंट बल्ब में लगा होता है, लेकिन क्यों होता है? क्योंकि जो टंगस्टन धातु है उसका गलनांक उच्च होता है, अधिक होता है, वो जल्दी से द्रव में टूटता नहीं है और उष्मा है उसको उत्सर्जित करता रहता है, इसलिए जो बल्ब है उसका फिलामेंट टंगस्टन धातु का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, बल्ब को तोड़ने पर तेज आवाज होती है क्योंकि बल्ब के अंदर निर्वात में वायु तेजी से प्रवेश करती है, बल्ब के अंदर विस्फोटक गैस होती है, बल्ब का फिलामेंट वायु से क्रिया करता है, बल्ब के अंदर की गैस अचानक प्रसारित होती है। कमेंट करो भाई देखिए जल्दी से।
हाँ भाई आप लोगों के महेश कुमार जाट डी, हाँ लास्ट वाले क्वेश्चन के आंसर दे रहे हो, ठीक है, बिल्कुल सही है। जल्दी कमेंट करो भाई देखें। हाँ तो बल्ब को तोड़ने पर तेज आवाज होती है क्योंकि बल्ब के अंदर निर्वात में वायु तेजी से प्रवेश करती है। इसका राइट आंसर यह है। अब इसमें है जो बल्ब है उसके अंदर आर्गन गैस भी होती है और, और भी गैसें होती है, भरी जाती है और निर्वात भी होता है। तो जब बल्ब है उसमें निर्वात रहेगा तो जो वायु है वो उसके अंदर प्रवेश करेगी, जिसकी वजह से बल्ब है वो आवाज करता है। हाँ ये कौन है? मुकेश नागोरा। टंगस्टन की खान सबसे बड़ी खान भाई डेगाना में है। और हाँ कमेंट भाई जल्दी करो देखें। हाँ गुड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत धारा को किस यंत्र से मापा जाता है? विद्युत धारा को किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है? जिस यंत्र के द्वारा विद्युत धारा को मापा जाता है उनमें से चार ऑप्शन आपके पास में पड़े हैं, एमीटर, वोल्टमीटर, धारा नियंत्रक और ओममीटर। हाँ प्रियंका गुड, बिल्कुल सही है भाई। इसके कमेंट करो देखे जल्दी। अरे कमेंट फास्ट, जल्दी करो देखें। Mukesh good, Lalaram D, Shankar A, Ardaram A, Sunil A, Om Prakash A, Kumar Chanam A, Ramesh A, Mukesh Nagora A, Kamal A, Suresh A, Dharmaram A, Sunita A, Balram A, Mukesh B. अरे बहुत लेट है रे। हाँ जो विद्युत धारा है उसको हमेशा किसमें मापा जाता है? एमीटर में मापा जाता है। एमीटर है उसके द्वारा विद्युत धारा को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास में, विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित घरेलू उपकरण है। अरे ये तो कोई सा कोई बता देगा। विद्युत हीटर है, विद्युत बल्ब है, ट्यूबलाइट है या उपरोक्त सभी। कमेंट फास्ट, जल्दी कमेंट करो भाई देखें, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। विद्युत हीटर, विद्युत बल्ब, ट्यूबलाइट एंड उपरोक्त सभी। क्या हुआ भाई लालाराम?
कमेंट जल्दी करो भाई। Kumawat Chenaram D, Neeraj D, good, जल्दी फास्ट, कमेंट फास्ट भाई। DJ Kedar Raj Ladpura A, Mahesh Kumar Jat A, Sunita Rawat D, Sunil D, Suresh D, Anil D, Dharmaram D, Ramesh D, Kamal D, Pawan D, Shankar D, Mukesh Bhati D, Andaram B, DJ Kedar D, Om Prakash D, Boraram D, Sunita B. और इसका राइट आंसर जो है वो है उपरोक्त सभी। क्यों है? अरे उष्मीय प्रभाव पर आधारित विद्युत जो कि उष्मा प्रदान करता है, विद्युत हीटर करता है, बिल्कुल विद्युत बल्ब भी करता है और ट्यूबलाइट भी करती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा? उपरोक्त सभी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, किलोवाट घंटा किसकी इकाई है? विभवांतर, विद्युत शक्ति, विद्युत ऊर्जा एंड विद्युत विभव। जल्दी से कमेंट भाई, कमेंट जल्दी करते रहो। आज काफी स्टूडेंट्स है वो क्लास को देखकर चले गए क्योंकि हमने है वो सही टाइम पे क्लास स्टार्ट नहीं की, उसका हमें खेद रहेगा। हाँ Gaurav A B A D all, क्या कर रहा है भाई? सही राइट राइट आंसर दे। Rakesh Jat D, Shankar B, Mahesh Kumar Jat B, Mukesh C, Ramesh D. Comment fast. अरे क्वेश्चन देखते ही कमेंट कर दिया करो, मेरे पास में कमेंट्स लेट आ रहे हैं क्योंकि टेक्निकल इश्यू है आज। अनिल डी, जैसे क्वेश्चन मिल जाता है देख लिया तुरंत। लालू गलत बतावा। हाँ भाई वो आप लोग कोई ना गलत हो जाते हैं, लेकिन क्वेश्चन बिल्कुल इजी है और कंपटीशन के लिए इंपॉर्टेंट भी है। Neeraj D, Sunita B, Om Prakash D, Suresh B. तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, विद्युत ऊर्जा। और विद्युत ऊर्जा का सूत्र क्या होता है? W equal to V into T, यही होता है। हाँ भाई, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को कहते हैं। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में, एसी को डीसी में, एसी कन्वर्टेड इन डीसी, कौन सा युक्ति है, कौन सी युक्ति है भाई? हाँ Neeraj D, Sunita B, last वाले क्वेश्चन के आंसर दे रहे हो क्या, या इस बार वाले क्वेश्चन के? गौरव डी सर, देखते हैं भाई, वो तो बाद में पता चलेगा राइट है या wrong. Pawan C, Nemichand ji sir welcome sir. C, Kumar Chenaram D, Dharmaram Itara C, Anil Babal C, Mukesh Nagora D, Sudhir A, बहुत लेट आया यार Sudhir, Shankar C, Dharmaram C, Mahesh B, Om Prakash D.
Sunita D, Suresh D, Ramesh C. और इसका जो राइट आंसर है वो है बी, रेक्टिफायर। रेक्टिफायर क्या करता है? प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करता है। और इसके जस्ट अपोजिट होता है आपका इन्वर्टर। इन्वर्टर सब जानते हो, ये क्या करता है? डीसी को एसी में परिवर्तित करता है। डीसी को एसी में कौन परिवर्तित करता है? इन्वर्टर परिवर्तित करता है। जबकि जो रेक्टिफायर है वो एसी को डीसी में चेंजिंग करता है, यानी कि alternative current is changing in direct current. और जो ट्रांसफार्मर होता है वो आप जानते ही हो क्या होता है कि ये निश्चित जो आवृत्ति होती है उसको स्थानांतरित करने में इसका उपयोग किया जाता है। दो प्रकार के होते हैं, ऊंचाई और अपचाई। और जो ट्रांसमीटर है वो क्या करता है कि जो संदेश आते हैं उनको विद्युत चुंबकीय तरंगों के द्वारा भेजता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर युक्त प्रयुक्त होते हैं एसी को डीसी में बदलने के लिए, डीसी को एसी में बदलने के लिए, डीसी वोल्टेज को उपचयन करने के लिए या एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए। कमेंट देखे भाई, फास्ट कमेंट करो। ये जो है लास्ट क्वेश्चन मैंने दो तीन ऑप्शन तो बता दिए, यदि आपने सही ढंग से पढ़े हैं ना तो फिर बता दोगे, मुझे लग रहा है। आज सूर्यदीप डी, लास्ट वाले क्वेश्चन के दे रहे हो या इस वाले के? इसी का है, चलो बढ़िया है भाई। अनिल, हाँ, Sudhir D, good, Mukesh Nagora D, Sunita Rawat D. अरे कमेंट फास्ट करते रहो, बस क्वेश्चन देखा नहीं कि थोड़ा फास्ट करो, बस कमेंट आप जल्दी से जल्दी करते रहो। Priyanka D, Om Prakash D. Sir नौवें क्वेश्चन को दोबारा बताओ, आंसर भी होगा। नौवां क्वेश्चन क्या था भाई? हम्म, Kumar C, Anil D, Mahesh B, Kiran D, Ramesh C, Suryadeep B. इसका जो राइट आंसर है वो है एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए। इस जो नौवां क्वेश्चन क्या था? हाँ, विद्युत ऊर्जा बिल्कुल सही है। अब है आपके पास में, यदि किसी प्रतिरोधक तार को लंबा किया जाए तो उसका प्रतिरोध ए बढ़ता है, घटता है, स्थिर रहता है या उपरोक्त सभी। जल्दी से कमेंट करो भाई, देखें।
Gex Chaudhary D, Dharmaram A, S Tiwari A. Comment बस फास्ट करते रहो रे, कमेंट फास्ट करो बस आप लोग तो। सुधीर बी, सोच लियो पहले, सोच समझ गए और फिर आंसर देना भाई, आराम से सोचो समझो फिर आंसर दिया करो। Om Prakash Angu B, Ramesh A, Anil B, Priyanka A, Dharmendra Itara C, Neeraj A. चलो भाई बता ही देते हैं। जो यदि किसी प्रतिरोधक तार को लंबा किया जाए तो उसका प्रतिरोध बढ़ता है, घटता है, स्थिर रहता है या उपरोक्त सभी। तो प्रतिरोध के बारे में मैंने आपको एक परिभाषा पढ़ाई बताई थी अभी कि कोई विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है उसके मार्ग में आने वाली बाधा को प्रतिरोध कहते हैं, लेकिन साथ ही साथ में इसके कुछ रूल्स होते हैं। R is proportional to L upon A, यानी कि लंबाई के समानुपाती होता है, जबकि अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल होता है उसके व्युत्क्रमानुपाती होता है। समानुपाती और व्युत्क्रमानुपाती का अर्थ क्या होता है कि यदि लंबाई का मान बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध का मान बढ़ेगा और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल है उसका मान बढ़ाएंगे तो जो प्रतिरोध है उसका मान कम होगा। ये यहां से क्या होगा भैया आप लोग ही बता दो अब, क्योंकि प्रतिरोधक तार को लंबा क्या करेंगे, लंबा करेंगे तो प्रतिरोध का मान बढ़ेगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, ए होगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमसीबी को लघु पथन के मामले में विद्युत की पूर्ति को काट देता है, काम करता है, कौन से सिद्धांत पर ये काम करता है? और पहले तो मुझे ये बताओ कि एमसीबी की फुल फॉर्म क्या होती है। R is inversely proportional to A, हाँ बिल्कुल राइट है भाई। सर सुरेश सीरियल देखबा लागो, कोई ना, अब जो देखने वाले हैं वो तो अब सीरियल देखेंगे और क्या करेंगे। Neeraj D, Priyanka so A, Kumar Chanam A, Shankar A, Kailash Chand A B. Comment जल्दी करो भाई देखें। हाँ ये जो है एमसीबी उसकी फुल फॉर्म होती है, पहले तो फुल फॉर्म बता देता हूं। हाँ क्या कोई बता रहा है क्या? नहीं बता रहा। इसकी फुल फॉर्म होती है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। और ये जो है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये सिद्धांत करता है धारा के तापन प्रभाव पर। एमसीबी आपने सुना है, देखा है, सभी ने घरों में लगी होती है, वो इसी तापन प्रभाव पर कार्य करती है। और तभी जब जो तार है वो अधिक गर्म हो जाते हैं तब है जो एमसीबी है वो नीचे हो जाती है और विद्युत परिपथ है वो टूट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, एक वोल्ट के बराबर होता है, एक वोल्ट के बराबर होता है।
एक वोल्ट के बराबर होता है एक जूल, एक जूल प्रति कुलाम, कुलोम है उसमें आप समझ गए होंगे, कुलाम ही है वो। और एक न्यूटन प्रति कुलाम है, एक जूल प्रति न्यूटन है, एक ही बात है। बस ये जो है बटा में है, इसका मतलब ये होता है ना। तो कमेंट करो भाई देखिए जल्दी से। हाँ बिल्कुल सही है महेश भाई साहब। Priyanka miniature cricket good, Mukesh A, Priyanka D, Kailash D, Kailash ji welcome. DJ Kedar Raj Ladpura 1 जुलाई, क्या है भाई 1 जुलाई को? ओ 1 joule, sorry. Dharmaram Itara C, Neeraj B. Comment fast करो यार, बहुत टाइम लगा रहे हो आप लोग। इसका जो राइट आंसर है वो है बी, एक जूलाम प्रति कुलाम, एक जूल प्रति कुलाम। कैसे होता है? एक वोल्ट, वोल्ट विभवांतर से निरूपित करते हैं, आपने ये पढ़ा होगा डब्ल्यू अपॉन क्यू। अरे ये नहीं पढ़ा क्या? वी अनंत minus V naught equal to W upon Q. कार्य बटा आवेश की एक जो धनावेश होता है उसको किसी आवेश के विपरीत लाने में जो किया गया कार्य होता है वही तो आपके वोल्टेज होता है। और ये बस वही वोल्ट की प-, अब इसमें, अ, परिभाषा कैसे बनती है पता है? इसका मात्रा क्या होगा? वोल्ट हो गया। इसका क्या होगा? इसका हो गया जूल। और इस आवेश का क्या होता है? कुलाम। अरे कुलाम ही होगा ना। तो ये बस, और क्या पूछा इसने कि एक वोल्ट, एक वोल्ट है तो इनको भी एक एक कर दो, तो एक वोल्ट बराबर क्या होगा? एक जूल प्रति कुलाम। ये इसका राइट आंसर है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा उपकरण विद्युत प्रतिरोध को मापता है? विद्युत प्रतिरोध को कौन सा उपकरण मापता है भाई? ये कमेंट करो आप लोग। Please sir can you teach, uh, reach us Rajasthan GK. Rajasthan GK है वो मुझे ज्यादा नहीं पता, और राजस्थान जो जीके है उसकी क्लास आपकी जल्द ही लगेगी। राजेंद्र जी रेवाड़ सर है वो पढ़ाएंगे आपको। हाँ सुधीर ए वापस आ गया फिर है। Kailash ji B, Om Prakash A, Richpal D, Ramesh A, Dharmaram C, Kumar Chenaram A. कौन सा उपकरण विद्युत प्रतिरोध को मापता है? विद्युत प्रतिरोध है उसको कौन सा मापता है? ओम मीटर ये मापता है। बाकी के सारे है, ये जो मैं ऑप्शन नहीं बता रहा हूं उसकी वजह क्या है कि वो क्वेश्चन आपके आगे आ सकते हैं या फिर मैंने लास्ट क्वेश्चन बता दिए हैं। अब देखो दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है। <coughs> दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है। एक नंबर एम्पियर का नियम, बी नंबर है कूलाम का नियम, सी नंबर है फेराडे का नियम, डी नंबर है ओम का नियम। तो जो दो आवेश हैं उनके बीच लगने वाले बल से संबंधित है कौन सा नियम? दो आवेशों से रिलेटेड कौन सा है भाई? सभी ने पढ़ा होगा। आवेश जानते हो ना, आवेश किसे कहते हैं? आवेश होता है Q बराबर एन ई, यही होता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन प्रवाह की दर होती है, इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दर। जैसे कि आपको विद्युत धारा के बारे में पूछ लें तो विद्युत धारा बराबर क्या होता है? Q अपॉन टी, यही होता है। अरे I equal to आवेश बटा समय तो होता है विद्युत धारा। तो अब है इसमें आवेश का पूछ लिया जाए तो इलेक्ट्रॉन की प्रवाह की दर क्या कहलाता है? आवेश कहलाता है। और इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह, जो इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह वह होता है जैसे कि धारा यहां से ये इस तरह से बह रही है, ठीक है। अब ये मैं ऐसे कुंडली हो गई, ये कुंडली बना दी हो यहाँ पे जो भी है, तो यहां से ये प्लस सिरा हो गया, ये माइनस सिरा। मैंने आपको बताया था कि प्लस सिरा से माइनस सिरे की ओर विद्युत धारा बहती है। तो अब यहां से ये इधर की ओर जब धारा बहेगी तो आवेश जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इसके जस्ट विपरीत गति करते हैं। जिस दिशा में विद्युत धारा बहती है उसके जस्ट अपोजिट इलेक्ट्रॉनों की गति होती है। तो अब यहां पे आया दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है एम्पियर का नियम, कूलाम का नियम, फेराडे का या फिर ओम का नियम। एम्पियर का नियम, परिपथीय नियम आपने पढ़ा होगा, B dot D L whole of integration equal to mu zero summation I होता है। जबकि जो कूलाम का नियम क्या होता है, एफ समानुपाती Q one Q two upon R square. क्या ये वाला ही तो नहीं है? लग नहीं रहा क्या दो आवेश, दो आवेशों के बीच लगने वाला बल दो आवेशों के बीच में लग रहा है, Q1 और Q2, है ना? तो ये जो बल है वो किस पर है? इस कूलाम ने बताया था। तो F is proportional to Q one Q two upon R square. अब फेराडे का नियम, फेराडे का नियम आप जानते ही हो, फाइव इक्वल टू क्या, sorry equal to, equal to क्या होता है, D phi upon D T, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर कहलाता है। और ओम का नियम आप जानते ही हो, V equal to क्या होता है, I R, या फिर वी समानुपाती आई, बस। और आर यहाँ पे क्या है, प्रतिरोध है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है धातुएं विद्युत की सुचालक होती है क्योंकि, धातुएं विद्युत की सुचालक क्यों होती है? भाई कमेंट नहीं पड़े इसके लिए आप लोग, अब आप आंसर दो पहले तो। क्या है कि क्वेश्चंस काफी सारे पड़े हैं अभी, थर्टी क्वेश्चन हैं। हाँ अंदर डी कैलाश बी बी, जल्दी जल्दी देखें, कमेंट फास्ट करो भाई।
आंसर जल्दी। Ramesh A, Anil A, Sanwar Tanwar B, Richpal A, Sudhir C. अरे class Neeraj Devna A, Om Prakash A, Dharmaram D, Mukesh A, Sunita D, Priyanka है। अब क्या होता है कि कईयों के से कंफ्यूजन होता है, बुरा मानने वाली बात नहीं है कि आपने ये कॉमन सेंस तो देखा होगा कि भाई कहते हैं कि बड़ी लाइन आ जाती है तो उसका वही आंसर होता है, या फिर जहां पर उपरोक्त सभी आता है, या फिर ये लिखा जाता है ए व बी दोनों, तो लगभग चांसेस वही होते हैं कि वही आंसर होता है उनका। लेकिन ये भाई फिजिक्स है और फिजिक्स में ऐसा संभव नहीं है, इसलिए पहले क्वेश्चन को पढ़ो, समझो और उसके बाद में आंसर दिया करो। तो जो धातुएं विद्युत के सुचालक होती है क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं और मुक्त जो विद्युत धारा तब ही उनमें से प्रवाहित होती है जब उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन रहेंगे, और यही इसकी वजह होती है। यहाँ पर जो अपने विद्युत धारा पहुंचती है घरों में वो भी उसमें भी मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, और जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं वो होता है आपका चालक, और जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन गति नहीं करते हैं वो क्या होते हैं, कुचालक होते हैं। और एक होता है अर्धचालक, उसका आगे क्वेश्चन शायद आपको मिल जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक करंट का यूनिट निम्नलिखित में से कौन सा है? इलेक्ट्रॉनिक करंट, बस नाम इंग्लिश में है। अरे इलेक्ट्रॉनिक करंट, इलेक्ट्रॉनिक करंट का यूनिट, यूनिट यानी मात्रक। इलेक्ट्रॉनिक करंट का मात्रक क्या है भाई? हाँ, Surjit D, Gaurav D, Mahesh Kumar Jat D, Anil A, Kailashchand A, Anil Yogi D, dead. एक चीज मैं आपको बता दूं और कि कमेंट है आप लोग ज्यादा नहीं करें, जैसे कि एक बार डी लिख दिया तो आप ऐसे डी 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 ऐसे लिखते हो लंबे, तो वो कमेंट यहां पर नहीं पहुंचता है। ओनली एक बार या फिर दो बार आप लिखते हो ना तभी यहाँ पे मेरे पास आएगा, शो करेगा, अदरवाइज शो नहीं करता है। तो कुछ एक स्टूडेंट ऐसे सोचते हैं कि भाई हम कमेंट कर रहे हैं सर पढ़ नहीं रहे हैं। तो Sunita Rawat D, Dharmaram Itara D, Mukesh D, Priyanka D, Surjit D, Sanwar Tanwar D. इसका जो राइट आंसर है वो है डी। मैंने आपको लास्ट जो क्लास थी मात्रक वाली उसमें मैंने बताया था कि जो इलेक्ट्रॉनिक करंट होती है, विद्युत धारा होती है, उसका मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत फिटिंग्स में एक तार को भू संपर्कित किया जाता है, इसका कारण है यदि लघुपतन हो जाए तो धारा भूमि में चली जाएगी, इससे विद्युत का क्षय नहीं होता है, यह विद्युत परिपथ को पूर्ण करता है, इससे विद्युत का उच्चावचन दूर हो जाता है। राइट आंसर क्या है भाई, देखें कमेंट करो देखें जल्दी।
Laxman Kancho D. आज काफी स्टूडेंट्स जुड़ने वाले थे, लेकिन एक तो हमारे यहाँ भी टेक्निकल इशू बार बार आ रही है और बारिश ने इस क्लास का मजा खराब कर दिया भाई। हाँ भाई good. Sudhir A, Anil A, Neeraj A, Om Prakash A, Ramesh C, Kailashchand D. विद्युत फिटिंग्स में एक तार को भू संपर्कित किया जाता है, इसका कारण जल्दी करो भाई। यदि लघु पतन हो जाए तो धारा भूमि में चली जाएगी, इसका ये राइट आंसर है। क्या होता है कि कई बार शॉर्ट सर्किट, लघु पतन का अर्थ जानते हो ना, शॉर्ट सर्किट हो जाता है। तो जब एक तार है भूमिगत, आपने ये देखा होगा कि जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती है उनके ऊपर जैसे कि या तो एंटीना लगा होता है या फिर त्रिशूल लगी होती है और उनका कनेक्शन है वो नीचे किसी न किसी से कर देते हैं। क्यों करते हैं, वजह क्या होती है, कई बार अपने जैसे बिजली गिरती है तो उसका कनेक्शन सीधा नीचे रहता है और वो है भूमिगत हो जाती है। साथ ही साथ आपने देखा होगा कि जो लंबी चलने वाली ट्रकें होती है उनके नीचे एक जंजीर लटकी हुई होती है, उसकी वजह भी यही होती है कि उसमें जो भी उसमें उत्पन्न होती है वो सीधी डायरेक्टली भूमिगत हो जाए। हाँ Priyanka A is correct option, Sunita A, Sanwar Tanwar A. Sir बारिश में ऐसी क्लास मिल जाए तो और क्या चाहिए, मजा आ गया सर। अरे मजा तो आएगा ही बस। हाँ एक तो है ना, ज्यादा स्टूडेंट होने तो पढ़ाने का जोश ही अलग होता है। मेरा गला खराब हो रहा है लेकिन फिर भी मैं जोश से पढ़ा रहा हूँ। मैं कहा भाई जो भी है आप लोग आए हो तो मेरा भी फर्ज बनता है। हम्म अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग होता है। विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग होता है खर्च को कम करने के लिए, क्योंकि उपकरण तीन फेज में काम करते हैं, सुरक्षा के लिए या है फ्यूज के रूप में। विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग, अर्थ का उपयोग किस लिए करते हैं? अर्थिंग, बस वही है। Bhim Singh Chaudhary, OP Bose, Ram Ram. OP sir नहीं आए हैं। हाँ Kailash A, Priyanka all the best Guruji, thank you. Neeraj C, Dharmaram नमस्कार भाई।
हाँ, इसका राइट आंसर है वो सुरक्षा के लिए। सुरक्षा, अ, जो अपने अर्थिंग इसीलिए करते हैं कि अपनी सुरक्षा हो सके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरों में लगे पंखे बल्ब आदि लगे होते हैं। अरे भाई ये आंसर तो हर कोई बता देगा, इस क्वेश्चन का आंसर तो मुझे पता है कि घरों में लगे पंखे बल्ब आदि किस क्रम में लगे होते हैं भाई, कौन सा क्रम होता है वो? सुधीर डी, सुरजीत बी, ये लास्ट वाले क्वेश्चन के आंसर लग रहे हैं मुझे। हाँ, भीम सिंह राम राम, ये कॉलेज की तरफ से है भाई। सर आप कमेंट्स पिछले क्वेश्चन के पढ़ रहे हैं, आपके पास लेट पहुंच रहा है कमेंट्स, फॉर our safety. हाँ भाई गौरव, कमेंट्स थोड़े लेट ही आ रहे हैं, मैंने आपको बोला था ना। कहाँ सर मारवाड़ में कौन आओगे, कहाँ करा यार अब, हम्म? तुम लोग ही नहीं रहे तो फिर अब मैं आके वहां पे क्या करूंगा। तुम लोग होते तो क्या पता और भी मूड बना लेते। हम्म? गौरव जांगीड़ सी, अनिल सी, सांवर तंवर सी। अरे बिल्कुल राइट आंसर है भाई, समांतर क्रम में होते हैं। समांतर क्रम में क्या कौन सा होता है, आपने चित्र नहीं देखा कि ऐसा ऐसा इस तरह से प्रतिरोध लगे होते हैं, इस तरह से, बस यही होता है आपके समांतर क्रम। और श्रेणी क्रम है उसमें नहीं होते हैं, क्योंकि उससे समांतर क्रम कैसे कि आपने देखा नहीं कि ये ऐसे तार जा रहा है, यहां से बीच में आपने कहीं और दूसरी जगह लगा दिया। हाँ ठीक है, तो इसका राइट आंसर है वो होगा सी। किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह नियम है। ये नियम तो मैंने बता दिया था भाई, मुझे लग रहा है। किरण चोहेल सी, नीरज सी, अंदाराम सी। समांतर क्रम में गुड। लास्ट वाले क्वेश्चन की बता रहे हो ना, हाँ समांतर क्रम में होता है भाई। यस सर, टेंथ क्लास में था। हाँ अब आजकल तो क्या है कि साइंस आपके नाइन्थ से स्टार्ट हो गई है लगभग। सुधीर बी, हाँ सामर्थवर क्या हुआ भाई, ये क्या बोतल है, किसकी बोतल है ये? सैनिटाइजर लग रहा है। रमेश ए, अनदाराम सी। इसका जो राइट आंसर है वो है चालक के सिरों में बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। किसने बताया था भाई? ओम ने बताया था। ओम, ओम ये वाला सुना है ना, देखा है सभी ने, बस इसी ने बताया था वी समानुपाती आई, वी समानुपाती आई, विद्युत जो विभवांतर है वो धारा के समानुपाती होता है। जब समानुपाती इस नियतांक को हम क्या लिखते हैं, I R. ये नाम तो सुना है ना आपने, V equal to I R, अभी जस्ट मैंने बताया था आपको, बस वही है आपके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम का नियम क्या परिभाषित करता है? मैंने आपको जो बताया है अब वो क्या प्रदर्शित करता है ये आपको बताना है। क्वेश्चन एक दूसरे पर डिपेंडेंट है।
Sir Kailash sir comments late पहुंच रहे हैं आपके पास। हाँ भाई लेट, लेट पहुंच रहे हैं आज। हाँ नेट स्लो है आज थोड़ा कुछ। आप पीछे वाले के पढ़ते हो। हाँ मुझे भी ऐसा ही लग रहा है। प्रियंका बकर ओम नमः शिवाय। हाँ बस। S Tiwari, Sudhir D, Gaurav Jangid D. कौन से वाले की, लास्ट वाले की बता रहे हो? देखो हाँ ये ना इस क्वेश्चन की बता रहे हो। सुनीता डी, ओम प्रकाश डी। हाँ कुछ एक तो मुझे लग रहा है कि खाना वाना खा के फिर आ रहे हैं कि भाई क्लास तो वैसे भी मुझे लग रहा है लंबी चलेगी, इसलिए खाना वाना खा लेते हैं। Neeraj D, Samarth D, Pawan V equal to I R. हाँ बिल्कुल सही है भाई। समर्थ ए। इसका जो राइट आंसर है, ओम का नियम क्या परिभाषित करता है? धारा और वोल्टता दोनों को प्रदर्शित करता है। अरे वी समानुपाती आई नहीं है क्या? मैंने बताया था ना वी समानुपाती आई, बस धारा ये होगी वोल्टता, ये होगी धारा, दोनों को मापता है, दोनों को प्रदर्शित करता है। बस यही था आपका ओम का नियम। अब है विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक। विशिष्ट प्रतिरोध है उसका एसआई मात्रक क्या होगा? SI system of international. Both धारा एंड वोल्टता। प्रियंका बिल्कुल गुड। किरण डी बिल्कुल सही है भाई। अब इस वाले क्वेश्चन के आंसर तो देखें। सर थाने भाइयों ठीक है ना भाई, अब तू ही देख। Neeraj Devna, Om metre, Om Prakash B, Ramesh B, Andaram S S, Sunita Rawat B, Anil B. अरे ये एस कहां से आ गया? Mukesh Bhati C, Om Prakash B, Dharmaram B, Priyanka B, Om प्रति मीटर। देख ले भाई, अभी सोच लेना। ओम, ओ सॉरी बी लिखा है तुमने ना। विशिष्ट प्रतिरोध को क्या बोलते हैं? प्रतिरोधकता बोलते हैं, प्रतिरोधकता। और जो प्रतिरोधकता होती है उसको रो से प्रदर्शित करते हैं। ये होता है रो का चिन्ह, जानते हो आप। और इसका मात्रक क्या होता है? ओम इंटू मीटर। तो मुझे ये बताओ कि ohm inverse and metre inverse है वो किसका मात्रक होता है? ओम इनवर्स है उसको क्या बोलते हैं? महो भी बोलते हैं। तो ये मात्रक किसका होता है? ये जो मात्रक है वो होता है किसका?
चालकता का, ठीक है। और ये होता है ओम इंटू मीटर विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, एक, दो और तीन ओम के तीन प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध होगा एक ओम, दो ओम, तीन ओम और छह ओम। चार ऑप्शन है और ये जो प्रतिरोध है उनको श्रेणी क्रम में जोड़ने पर जो कुल प्रतिरोध होगा वो क्या होगा? चालकता। ओम प्रकाश कहीं मेरा सुन के बाद में कमेंट किया है या फिर पहले ही पता था तुझे? नीरज डी कमेंट फास्ट भाई देखिए। सर जीके के क्वेश्चन कब से होंगे? जीके के क्वेश्चन अपने लास्ट 26, 27 या 28 तारीख से स्टार्ट होंगे। कंफर्म डेट अभी नहीं है क्योंकि सर अभी थोड़े बाहर है, गवर्नमेंट टीचर है, राजेंद्र जी रेवाड़ लगभग जानते होंगे। Dharmaram D, Om Prakash D, Ramesh B. Sir can you teach me P junction because I am very weak in physics. हाँ भाई पढ़ाएंगे अब फिजिक्स की क्लास तो लेंगे ही फिर, और तो क्या। सुधीर डी, अनिल बाबल, दो ओम, ओम मीटर पर स्क्वायर, सुनीता रावत सी। अब देखो इसमें जो श्रेणीक्रम होता है उसका सूत्र आपने ऐसे व्यंजक प्राप्त किया होगा, R equal to R one plus R, R two, व्यंजक प्राप्त किया है इसमें। और जो समांतर क्रम है वो क्या होता है, one upon R equal to one upon R one plus one upon R two. बस सीधा इस जो यहाँ पे प्रतिरोध है यहाँ पे मान रख दो, क्या क्या मान है, यहाँ पे तीन प्रतिरोध है तो आर वन are to और आर थ्री हो जाएगा। आर वन का मान क्या है, वन प्लस ये टू हो गया और ये थ्री हो गया, तो तीन दो पांच और एक छह ओम। बस यही इसका राइट आंसर है। तो राइट आंसर क्या हुआ, डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होते हैं परमाणु, आयन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। जल्दी कमेंट करो भाई। देखें, जब किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो गतिशील कण होते हैं, परमाणु हो सकते हैं क्या, आयन हो सकते हैं क्या, या प्रोटॉन होते हैं। अरे केमिस्ट्री में खूब पढ़े होंगे आपने इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, है ना। तो उनमें जो होते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन, अभी बताए थे कि जब भी विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन उपस्थित रहते हैं। और यहाँ पे भी क्या है, विद्युत धारा पूछी है तो विद्युत धारा में गतिशील क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन ही होते हैं। और प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, परमाणु के बारे में आप जानते ही हो।
अब है निम्नलिखित में कौन विद्युत का सुचालक है? सल्फर, प्लास्टिक, आयोडीन और ग्रेफाइट। इनमें से जो विद्युत का सुचालक है, सुचालक कौन सा होता है? सुचालक मैंने बताया था जिसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होती है वो होता है विद्युत का सुचालक, जिसमें से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है वो होता है कुचालक। और अर्धचालक का अभी तक क्वेश्चन आया नहीं, लेकिन आएगा क्वेश्चन। हाँ भाई सुधीर सही है, वो दिन अब बीत गए हैं। अमित डी, अमित लेट आया भाई, अब जो क्लास है वो खत्म होने वाली है। Sunita C, Amit D, Om Prakash D, Anil D, Sanwar Tanwar D, Surjit D, Ramesh D. बिल्कुल सही है, इसमें जो राइट आंसर है वो ग्रेफाइट। ग्रेफाइट है वो विद्युत क्या है? सुचालक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है जो कि विद्युत धारा उत्पन्न करती है। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति, या फिर हम ये कह सकते हैं, ये क्वेश्चन ये ऐसे भी है कि विद्युत धारा में जो कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है, या फिर यांत्रिक जो धारा है उसको विद्युत धारा में रूपांतरित करता है, वो कौन सी युक्ति है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाली युक्ति, जनित्र, मोटर, एमीटर या गैल्वेनोमीटर। हाँ Priyanka, Kiran D, good conductor of heat is graphite, बिल्कुल right. Pawan Kumar C, Nemchand ji sir A, Sudhir A, Sunita A, Amit A, Om Prakash A, Sunita Rawat A, Ramesh A, Amit A, Gaurav A, Surjit A, Sanwar Tanwar A, Neeraj A. इसमें बिल्कुल राइट आंसर है वो है जनित्र। जनित्र क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को किसमें करता है? विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। जबकि जो मोटर होती है इसके जस्ट विपरीत होती है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करती है। एमीटर और गैल्वेनोमीटर के बारे में आप जानते हो ही। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोत्तम विद्युत का चालक है? सबसे ज्यादा अधिक मात्रा में चालक जो धातु है कौन सी है? तांबा, लोहा, एल्यूमिनियम और चांदी। जल्दी से कमेंट करो भाई, देखें इनमें से जो सर्वाधिक जो चालक धातु है वो होती है आपके चांदी डी। कमेंट से अब नहीं पढ़ रहा हूं भाई, आ ही नहीं रहे हैं, शायद लग रहा है कोई नेटवर्क प्रॉब्लम हो गई है या नहीं दे रहे हो आप लोग।
सुधीर डी बिल्कुल सही है भाई। अब ऐसे पदार्थ जिनमें सामान्य अवस्था में मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, लेकिन विशेष परिस्थितियों जैसे उच्च ताप या अशुद्धि मिलाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉन प्राप्त किए जा सकते हैं, कहलाते हैं सुचालक पदार्थ, कुचालक, अचालक या अर्धचालक। अब यह बताओ मुझे, देखें, क्योंकि चालक, कुचालक इनके बारे में मैंने आपको बता दिया था। अब है लास्ट एंड इस क्लास का फाइनल क्वेश्चन। कमेंट पास भाई, अब की बार सारों के पढ़ूंगा कमेंट। हाँ, Mukesh Bhati D, Neeraj Devna D, Amit D, Ramesh D, Sudhir D, Laxman C, Amit D, Ramesh D, Gaurav D, Sunita D, Om Prakash D, Mukesh Bhati D, Amit Jangir D, Anil C, Surjit C, Ramesh D, S Tiwari D. इसका जो राइट आंसर है वो है अर्धचालक। अब आपको मैं एक और बात बता देता हूं कि आपने मात्रक पढ़े हैं। मात्रक मुख्यतः चार प्रकार होते हैं, उनके चार प्रणालियां होती है। एक होती है एमकेएस, एक होती है सीजीएस, एक होती है एफपीएस, एफपीएस, एक होती है आपके एसआई, ये होती है। अब एमकेएस का मतलब क्या होता है? मीटर किलोग्राम सेकंड। इसका होता है सेंटीग्राम किलोग्राम और सेंटीमीटर किलोग्राम सॉरी ग्राम और सेकंड। इसका होता है फुट पाउंड सेकंड, और इसका होता है सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल। जो ऐसे मात्रक होते हैं उनमें सात आपके मूल मात्रक होते हैं, सात मूल मात्रक। और जो राशियां होती है वो होती है आपके व्युत्पन्न मात्रक, ठीक है। तो अब है इसमें आज की जो क्लास थी अपने इलेक्ट्रिक से रिलेटेड थी, विद्युत से रिलेटेड थी। आशा करता हूं अच्छा लगा होगा। और आज डबल कमेंट्स ना करें, हमारे कमेंट्स तो पहुंच ही नहीं रहे पाते। Good night Sudhir, thank you भाई, बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने मेरी क्लास लेट होते हुए भी टाइम निकाला। और अब जो है आपकी क्लास रेगुलर मैंने आपको बता दिया है, हर शाम ठीक नौ बजे क्लास स्टार्ट होगी। अब है आज जैसे कि मेरे फिजिक्स की थी, कल आपके बायो की हो, और अब है अच्छे कमेंट्स आएंगे, अच्छे आप लोग जुड़ोगे तो आगे जीके की क्लास मैंने आपको बता दिया है कि सर आ रहे हैं और जल्द ही जीके की क्लास भी शुरू की जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, good bye, good night, sweet dreams, thank you.